आज की वीडियो में हम सीखेंगे Simple Future Tense। इसको हम फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस भी बोलते हैं। तो इसके हम रूल्स करेंगे, इसकी पहचान कैसे होती है वो देखेंगे और इसके एग्जाम्पल्स भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Simple Future Tense। जिस वाक्य के अंत में गा, गी, गे आदि आए वह वाक्य Simple Future Tense का होता है। इसमें हेल्पिंग वर्ब हमारी शैल या विल लगती है। आई और वी के साथ शैल आएगा। बाकी जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं जैसे we, you, he, she, they और किसी भी एक नाम या एक से ज्यादा नाम के साथ विल का प्रयोग होगा। इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होगी। अभी हमने रूल्स में देखा कि Simple Future Tense की पहचान कैसे होती है, तो उसके असर्टिव सेंटेंसेस कैसे बनेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर शैल या विल आएगा। वो मैंने आपको बताया किसके साथ शैल आएगा और किसके साथ विल आएगा। फिर हमारी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आएगी और फिर ऑब्जेक्ट आएगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं स्कूल जाऊंगी। I shall go to school. हम स्कूल जाएंगे। We shall go to school. तुम स्कूल जाओगे। You will go to school. वह स्कूल जाएगा। He will go to school. वह स्कूल जाएगी। She will go to school. Way school जाएंगे। They will go to school. तो अब Simple Future Tense के नेगेटिव सेंटेंसेस कैसे बनेंगे? इसमें सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर शैल या विल आएगा, फिर नॉट का प्रयोग होगा और फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आएगी और फिर ऑब्जेक्ट आएगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं स्कूल नहीं जाऊंगी। I shall not go to school. हम स्कूल नहीं जाएंगे। We shall not go to school. तुम स्कूल नहीं जाओगे। You will not go to school. वह स्कूल नहीं जाएगा। He will not go to school. वह स्कूल नहीं जाएगी। She will not go to school. Way school नहीं जाएंगे। They will not go to school. Simple Future Tense के इंटरोगेटिव सेंटेंसेस कैसे बनेंगे? इसमें सबसे पहले हमारी हेल्पिंग वर्ब आएगी, यानी शैल या विल आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आएगी और फिर ऑब्जेक्ट आएगा। और जैसे कि ये इंटरोगेटिव सेंटेंसेस हैं तो लास्ट में इसके क्वेश्चन मार्क आएगा। फॉर एग्जाम्पल, क्या मैं स्कूल जाऊंगी? Shall I go to school. क्या हम स्कूल जाएंगे? Shall we go to school. क्या तुम स्कूल जाओगे? Will you go to school. क्या वह स्कूल जाएगा? Will he go to school. क्या वह स्कूल जाएगी? Will she go to school. क्या वे स्कूल जाएंगे? Will they go to school.
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.